आज हम सिक्स छः कली वाला पेटीकोट बनाने वाले हैं। तो उस पेटीकोट की कटिंग को हम किस तरीके से करते हैं, आओ देखते हैं। इस तरीके से कपड़े को मैंने लंबाई में सबसे पहले फोल्ड किया हुआ है। आप देख सकते हैं ये दो लेयर में है। तो इसमें से सबसे पहले हम पाँच इंच की बेल्ट कटिंग करेंगे। चौड़ाई आप अपने हिसाब से रखेंगे। तो मैं जो पेटीकोट बना रही हूँ उसकी मैंने जो कमर रखनी है वो रखनी है मैंने चालीस, और ये मेरा समथिंग इकतालीस के आसपास है, तो मेरी कमर इसमें परफेक्ट निकल रही है, तो मुझे इसमें जोड़ लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस तरीके से पाँच इंच को हम नापेंगे और पाँच इंच को नापने के बाद इस तरीके से इसे हम यहाँ से अलग कर लेंगे। इससे हमारी जो पेटीकोट के ऊपर हम बेल्ट लगाएंगे कमर वाली एरिया, ये हमारी निकल गई है। तो इसे हम अलग रख लेते हैं और इसकी मेजर एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ। आप देख सकते हैं साढ़े बीस है, साढ़े बीस का मतलब हो जाता है इकतालीस, और कमर मैंने रखनी है चालीस, आधा इंच मेरा कटिंग में मार्जिन चला जाएगा। इस तरीके से एक इंच हम यहाँ पे नापेंगे, इसके हल्का सा कट लगाएंगे इस तरीके से, और इसे हम हाथ से इस तरीके से फाड़ेंगे तो ये आसानी से फट जाता है। ये हम कली लगाएंगे। इसकी कली लगाने के लिए हम किनारे से ही निकालते हैं। अगर कोई कली नहीं मांगता है तो आप इसका नाड़ा भी बना सकते हैं। तो इसी तरीके से दूसरे वाली किनार को भी हम इसी तरीके से निकाल देंगे। ये हर एक कपड़े में होती है और इसे आप हल्का सा कट लगा के इस तरीके से अलग कर सकते हो। फिर हमने कपड़े को इस तरीके से डबल फोल्ड करना है और इस चार लेयर में इसे हमने फोल्ड कर देना है। तो अब आप देख सकते हैं हमारा चार फोल्ड में ये कपड़ा है। कमर के वहाँ पे हमने चालीस रखना है, तो इसको मैं साढ़े पाँच की लेंथ में रख रही हूँ। और फोल्डिंग वाली साइड हम अपनी साइड रखेंगे, खुली वाली साइड को हम अदर साइड रखेंगे और उस तरफ से भी हमने साढ़े पाँच इंच पे ही निशान लगाना है। तो इस तरीके से फुल घेर के साथ हम साढ़े पाँच के इंच के ऊपर और साढ़े पाँच इंच नीचे से हमने जो निशान लगाया है उसको हम तिरछा इस तरीके से मिलाएंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने तिरछा मिला लिया है। अब इसे मिलाने के बाद हम जो आगे से है अपनी यहाँ पे से कटिंग कर देंगे इसे। इस कटिंग को हम इस तरीके से अपनी कर लेते हैं। तो जो हमने मेजर की है वहीं से हम इसे कट करेंगे। कट आप आराम से करिए।
इस तरीके से पूरे मार्किंग पे हमने कट कर देना है। अब आप देख सकते हैं हमारे दो पीस निकल गए हैं। तो जो हमारा ये ऊपर से जॉइंट है, इसे हम पहले कैंची से कट कर देंगे। कट करने के बाद जो ये हमारी कली है फोल्डिंग वाली साइड की, इसे हम ऐसे ही रखेंगे, बीच से कट नहीं करेंगे क्योंकि ये हमारी बीच में आएगी। तो इसको हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे और जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा होगा नीचे से गोलाई देने के लिए हम इसे कट करेंगे। तो इस तरीके से हाथ से अच्छी तरह प्रेस करते हुए जो एक्स्ट्रा है इसे हम कट कर देंगे, जिससे कि हमारी जो नीचे की सेफ है वो बिल्कुल सही आए। आपको जितनी भी इसकी लेंथ चाहिए उतनी ही हमने रखनी है। आधा इंच हम बढ़ा करके ही रखेंगे क्योंकि हमने कली जोड़नी है। अगर आप ऊपर को फोल्ड करेंगे तो आप डेढ़ इंच रख सकते हैं। तो जो हमारी साइड से चार कलियां निकली हैं इन्हें भी हम ऊपर से इस तरीके से कट करेंगे। ये देखिए इस तरीके से ये हमारी चार कली हो गई हैं। इन्हें हम ऊपर से कर लेंगे अलग-अलग। जो हमारी कटिंग वाली साइड थी तो उधर हमारी ऑटोमेटिक चार कली बन गई हैं और जो ये हमारी इधर फोल्डिंग वाली साइड थी इसमें से हम बीच की कलियों को इस तरीके से रखेंगे। तो अब इसे जोड़ने का तरीका आप देख सकते हैं। इस तरीके से हमने बीच में फोल्डिंग वाली साइड की कलियां जो बीच की बड़ी हैं उनको इस तरीके से रखेंगे और साइड में हम छोटी वाली कली को लगाएंगे और उस साइड भी हम छोटी वाली कली को रखेंगे। तो इस तरीके से जब हम इसकी सिलाई करेंगे तो हमने इस तरीके से इसे अटैच करना है और मैंने निशान लगा दिए हैं ताकि हमें सिलते वक्त कोई भी दिक्कत ना हो। तो ये एक छोटा सा वीडियो था जिससे कि peticot cutting आप आसानी से सीख सकते हैं। लाइक और शेयर।